Hi friends, good morning. मैं DK Biology Wala DK के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार आप लोगों का फिर से स्वागत है। जैसा कि पिछले वीडियो में Plant Morphology के अंतर्गत हम लोग फ्लावर में एंड्रोसियम का स्टडी कंप्लीट कर चुके थे, तो आज हमारा जो टॉपिक है वह गाइनोसियम पर है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं गाइनोसियम पर। गाइनोसियम फ्लावर में आपको पता है कुल चार वर्ल होते हैं। सबसे फर्स्ट वर्ल को हम लोग कैलिक्स कहते हैं, सेकंड वर्ल को करोला के नाम से जानते हैं, और इसके जो थर्ड वर्ल होते हैं उसको एंड्रोसियम कहते हैं, और जो फोर्थ वर्ल है इनरमोस्ट है उसे हम गाइनोसियम के नाम से जानते हैं। अगर आज आप इस वीडियो सेशन में नए हैं तो आप हमारे प्रीवियस वीडियो को प्लेलिस्ट में जाके वन बाय वन करके 21 वीडियो हम Plant Morphology के अंतर्गत बना चुके हैं, आप उसको वॉच करिए, उसका नोट्स प्रिपेयर करिए, उसके बाद आप गाइनोसियम का स्टडी डिटेल में करिए। गाइनोसियम जिसे हम पिस्टिल के नाम से भी जानते हैं, गाइनोसियम जिसे हम किस नाम से जान रहे हैं, पिस्टिल के नाम से भी जान रहे हैं। आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंतर्गत आज हम प्लेसेंटेशन का भी डिस्कस करेंगे। तो हमारा जो टॉपिक है गाइनोसियम जिसे हम पिस्टिल के नाम से भी जानते हैं, तो हम गाइनोसियम को डिफाइन करेंगे कि gynoecium is the female reproductive part of flower. तो हम इसको कह सकते हैं कि gynoecium is the female reproductive, female reproductive. तो एक क्वेश्चन ये आपका इंपॉर्टेंट है, गाइनोसियम जो होता है ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट नहीं है, ये फ्लावर का या कह लीजिए प्लांट का फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, female reproductive part of flower. तो हम कह सकते हैं कि जो गाइनोसियम है ये फ्लावर का कौन सा पार्ट है, फीमेल। तो एंड्रोसियम फिर कौन सा पार्ट होगा, androecium is the male part and gynoecium is the female part and made up of one or more carpel, and made up of, made up of one or more carpel. ये एक या एक से अधिक कार्पेल का बना होता है। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज ये आ गया, इसमें एक अंडरलाइन आप इसको करिएगा, कार्पेल। तो गाइनोसियम जिसे हम पिस्टिल के नाम से भी जानते हैं, तो इस गाइनोसियम में सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन अराइज होगा, फ्लावर का जो सबसे बाह्य चक्र होता है, फर्स्ट वर्ल आउटर, वह कैलिक्स है। उसका सेकेंड वर्ल कौन सा होगा, उसका सेकेंड वर्ल करोला है, और उसका जो थर्ड वर्ल है वह एंड्रोसियम है, जबकि उसका फोर्थ वर्ल कौन सा है, गाइनोसियम है। तो ये फ्लावर का कौन सा वर्ल हो गया, ये फ्लावर का हो गया फोर्थ वर्ल।
और दूसरा जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज है कि इस गाइनोसियम की इकाई को हम लोग किस नाम से जान रहे हैं, इसके यूनिट को हम कार्पेल के नाम से जानते हैं। तो मीन्स ये जो गाइनोसियम है ये बना होगा, इसमें कंडीशन है वन कार्पेल भी हो सकते हैं, एक से अधिक कार्पेल भी हो सकते हैं, तो वन आर मोर कार्पेल। तो ये किसका बना हुआ है, वन आर मोर कार्पेल। अब ये जो कार्पेल है इसे एक दूसरे नाम से भी जानते हैं। तो ये जो कार्पेल है इसे हम मेगा स्पोरोफिल के नाम से भी जानते हैं, मेगा स्पोरोफिल। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कार्पेल को हम मेगा स्पोरोफिल के नाम से भी जानते हैं। कार्पेल को किस नाम से जान रहे हैं, मेगा स्पोरोफिल के नाम से भी जानते हैं। तो carpel is also known as megasporophyll. Carpel को किस नाम से जानेंगे, मेगा स्पोरोफिल के नाम से जानते हैं। एक्चुअली में ये जो मेगा स्पोरोफिल टर्म है, आप इसको समझने के लिए हमारा जो Plant Morphology में प्लांट किंगडम का जो इंट्रोडक्टिव वीडियो था, आप उसका, उसको वॉच करिए, वहाँ इसके बारे में डिस्कस किया गया है। बट एक बार आप यहाँ भी समझने की कोशिश करिए कि जो लीफ होते हैं टेरिडोफाइटा में अगर हम चलें तो दो प्रकार का लीफ होगा, एक स्पोरोफिल होता है और दूसरा है ट्रोफोफिल्स। तो यहाँ लीव्स दो प्रकार के हो, हो गए, एक स्पोरोफिल दूसरा ट्रोफोफिल। ये जो लीफ होता है इसको हम लोग बोलते हैं फोटोसिंथेटिक लीफ। तो ये ऐसा लीफ है जो फोटोसिंथेसिस करेगा, मीन्स इसका रिप्रोडक्शन से कोई इन-, इन्वॉल्वमेंट इसका रिप्रोडक्शन में कोई नहीं है। तो आप इसे वेजिटेटिव लीफ के नाम से भी जान सकते हैं। जबकि ये जो दूसरा वाला लीफ है स्पोरोफिल, ये रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करने वाला है, ये स्पोर का प्रोडक्शन करेगा। तो स्पोरोफिल के अंदर स्पोर का प्रोडक्शन होने वाला है। तो स्पोरोफिल क्या बनाएगा, स्पोर का प्रोडक्शन करेगा। तो हम यहाँ पे जान गए कि स्पोरोफिल स्पोर का प्रोडक्शन करेगा। तो अब यहाँ पे देखिए, अगर आप ब्रायोफाइटा में जाएंगे तो ब्रायोफाइटा तो होमोस्पोरस होता है। ब्रायोफाइटा कैसा है, होमोस्पोरस है। मीन्स उसमें जितने प्रकार के स्पोर बनेंगे सभी स्पोर सिंगल टाइप के होंगे, इसलिए हम उसे होमोस्पोरस कहेंगे। लेकिन जैसे ही आप टेरिडोफाइटा में जाएंगे तो आपको कुछ जगह टेरिडोफाइटा होमोस्पोरस दिखाई पड़ेंगे और कुछ जगह आपको टेरिडोफाइटा कैसे दिखाई पड़ने वाले, हेट्रोस्पोरस। तो कुछ टेरिडोफाइट्स होमोस्पोरस होते हैं और कुछ हेट्रोस्पोरस होते हैं। मीन्स ये ब्रायोफाइटा तो पूरा पूरा होमोस्पोरस है, टेरिडो में कुछ होमोस्पोरस हैं। तो जितने टेरिडो होमोस्पोरस हैं मैं इनकी बात कर रहा हूं, जितने ब्रायोफाइट्स होमोस्पोरस हैं मैं इनकी बात कर रहा हूं। इसमें स्पोरोफिल को स्पोरोफिल के नाम से ही जानेंगे क्योंकि ये स्पोर का प्रोडक्शन कर रहा है और ये एक प्रकार का लीप्स है। लेकिन जब आप टेरिडोफाइटा के हेट्रोस्पोरस वाले प्लांट में आएंगे तो यहां चूंकि स्पोर का प्रोडक्शन दो टाइप का हो रहा है, यहां जो स्मॉल साइज वाला स्पोर होगा उसे हम नाम देंगे माइक्रोस्पोर, जबकि जो बड़े साइज वाला स्पोर होगा उसे हम नाम देंगे मेगास्पोर। तो यहाँ स्पोर के कितने टाइप हो गए? दो, माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर, दो टाइप के स्पोर हो गए। उसी तरह से जो स्पोरोफिल माइक्रोस्पोर को बनाएगा उसे हम नाम देंगे माइक्रोस्पोरोफिल, उसे नाम क्या देंगे? माइक्रोस्पोरोफिल। और जो मेगास्पोर को बनाएगा उसे हम नाम देंगे मेगास्पोरोफिल। तो इस तरह से हम हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट्स में, और ये जो हमारा जिम्नो है, सभी जिम्नो हेट्रोस्पोरस होते हैं और सभी एनजीओ भी कैसे होते हैं? हेट्रोस्पोरस होते हैं। तो all gymno, all angio and some pteridophytes are heterosporous. मैं इस तीन कंडीशन की बात कर रहा हूं, जितने टेरिडो हेट्रोस्पोरस है मैं उनकी चर्चा कर रहा हूं, जैसे सिलेजिनेला हो गया, जितने जिम्नोस्पर्म हेट्रोस्पोरस हैं और एनजीओ, ये तो सभी होते हैं, मैं इनकी, इनके बारे में बता रहा हूं। तो इनमें क्या होता है कि स्पोर दो टाइप का है, एक माइक्रोस्पोर, दूसरा मेगास्पोर। चूंकि माइक्रोस्पोर यहाँ मेल पार्ट है और मेगास्पोर यहाँ फीमेल पार्ट है, ये भी आप जानते रहिए। तो जो स्पोरोफिल माइक्रोस्पोर को बनाएगा उसे माइक्रोस्पोरोफिल कहेंगे, और जो स्पोरोफिल मेगा स्पोरो, मेगास्पोर को बनाएगा उसे क्या कहेंगे? मेगास्पोरोफिल कहेंगे। तो ये जो माइक्रोस्पोरोफिल होगा यहाँ एक स्ट्रक्चर बनेगा जिसे कहेंगे माइक्रोस्पोरेंजिया, और ये जो मेगास्पोरोफिल होगा यहाँ एक स्ट्रक्चर बनेगा जिसे कहेंगे मेगास्पोरेंजिया। अब इस मेगास्पोरेंजिया में पाया जाएगा मेगास्पोर मदर सेल, जो मियोसिस करके क्या बनाएगा? मेगास्पोर। जो मियोसिस करके क्या बनाएगा? मेगास्पोर। अब आप यहां पे देखिए, इस टर्मिनोलॉजी को एनजीओ के केस में, ये जो मेगास्पोरोफिल है, एक बार क्लियर करिएगा, ये जो मेगास्पोरोफिल है, मेगास्पोरेंजिया है, ये वर्ड हम यूज करते हैं usually heterosporous pteridophyte and gymnosperm. जब आप जिम्नो और हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट्स पढ़ेंगे तो आप वहां पे यूजुअली मेगास्पोरोफिल और मेगास्पोरेंजियम टर्म को यूज करते हैं। बट जैसे ही आप एनजीओ के केस में आएंगे तो एनजीओ के केस में ये जो मेगास्पोरोफिल है, ये जो मेगास्पोरोफिल है, इसे हम कार्पेल के नाम से जानते हैं। तो इसे हम किस नाम से जानेंगे? कार्पेल के नाम से। जबकि एनजीओ के केस में जो मेगास्पोरेंजिया है इसे हम ओव्यूल के नाम से जानेंगे। किस नाम से? ओव्यूल के नाम से जानेंगे। तो इसका मतलब हुआ कि अब यहां नाम चेंज हो जाएगा।
यहाँ पे मेगा स्पोरोफिल को कार्पेल और मेगा स्पोरेंजिया को ओव्यूल के नाम से हम जानेंगे। तो आप एक चीज तो फाइंड आउट कर लिए यहाँ से कि कार्पेल का दूसरा नाम मेगा स्पोरोफिल क्यों पड़ा, क्योंकि ये कार्पेल जिसे आज हम एनजीओ में कार्पेल वर्ड से डिनोट कर रहे हैं, इसे हम हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट्स में और इसे हम जिम्नोस्पर्म में किस नाम से जान रहे थे, मेगास्पोरोफिल के नाम से जान रहे थे। तो अगर आपसे एक क्वेश्चन अराइज हो कि कार्पेल किसके इक्वल है, तो आप मेगास्पोरोफिल कहेंगे। मेगास्पोरोफिल किसके इक्वल है, तो ये कार्पेल के इक्वल है, क्योंकि ये दोनों का फंक्शन सेम होने वाला है। ये भी मेगास्पोर का प्रोडक्शन करेगा, ये भी मेगास्पोर का ही प्रोडक्शन करेगा। तो चूंकि इनका फंक्शन सेम होने वाला है, इसलिए आप इन्हें एक साथ रख सकते हैं। तो इस तरह से हमने अभी देखा कि गाइनोसियम एक या एक से अधिक कार्पेल का बना हुआ है। यहाँ पे कंडीशन है, अगर आपसे कोई क्वेश्चन अराइज करे कि गाइनोसियम कितने कार्पेल का बना है, तो गाइनोसियम में एक कार्पेल भी हो सकता है और गाइनोसियम में एक से अधिक कार्पेल भी हो सकता है। दूसरी चीज है गाइनोसियम किसका बना होता है, तो गाइनोसियम कार्पेल का बना है, जिसे हम मेगा स्पोरोफिल के नाम से भी जानेंगे और इसे हम पिस्टिल, गाइनोसियम को पिस्टिल के नाम से भी जानते हैं। तो जब हम एक गाइनोसियम का यहाँ स्ट्रक्चर देखेंगे, एक कार्पेल का सॉरी, तो इस कार्पेल में ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम लोग बोलते हैं स्टिग्मा। ये जो स्ट्रक्चर है इसे हम बोलते हैं स्टाइल, और ये जो स्वेलन वाला पार्ट है इसे हम बोलते हैं ओवरी। तो ये जो स्ट्रक्चर मैंने अभी बनाया है ये एक सिंगल कार्पेल का स्ट्रक्चर हो गया। तो ये किसका स्ट्रक्चर है, एक सिंगल कार्पेल का। और इस स्ट्रक्चर में कुल कितने पार्ट हो गए, तीन। कौन कौन सा पार्ट यहाँ हो गया, स्टिग्मा हो गया, स्टाइल हो गया और ओवरी हो गया। इस तरह से इसमें तीन पार्ट हो गए, एक स्टिग्मा, दूसरा स्टाइल, तीसरा कौन सा, ओवरी हो गया। तो अब हम इसके बारे में देखेंगे कि इसमें हम डिफाइन करेंगे कि स्टिग्मा को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ ओवरी को डिफाइन कर लें। ओवरी को हम कह सकते हैं कि ओवरी इज द, आप अगर इस डायग्राम को देख के डिफाइन करें तो इसमें सबसे स्वेलन पार्ट आपको कौन सा दिखाई पड़ रहा है, ओवरी। यही कार्पेल का एक ऐसा पार्ट है जो सबसे ज्यादा फूला हुआ है। तो आप कह सकते हैं कि ovary is the, ovary is the enlarged, enlarged का मतलब होता है बहुत ज्यादा फैला हुआ, इनलार्ज्ड, और सबसे नीचे यही है तो बेसल पार्ट, एक तो यहां हो जाएगा काफी चौड़ा और दूसरा बेस का, तो हो गया ये ovary is the enlarged basal part. तो ओवरी जो होता है वह कार्पेल का सबसे बेसल पार्ट है और सबसे चौड़ा पार्ट है। अब इस ओवरी से क्या एराइज हो रहा है, इस ओवरी से एराइज हो रहा है स्टाइल, और क्या हो रहा है, एराइज हो रहा है स्टिग्मा। तो इसका मतलब हो गया कि हम कह सकते हैं कि ओवरी के इस पोजीशन से भी स्टाइल का एराइज हो सकता है, इस पोजीशन से भी एराइज हो सकता है और ये बेस से भी हो सकता है। अभी हम आपको इसके बारे में तीन कंडीशन बताएंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं, ये जो स्टाइल है ये स्टिग्मा को ओवरी से कनेक्ट कर रहा है। तो इसका मतलब हम यहाँ पे कह सकते हैं कि style is elongated tube, is elongated tube. तो स्टाइल कैसा हो गया? ये एक इलांगेटेड ट्यूब है। अगर हमें सबसे बड़ी स्टाइल देखनी है तो हम जाएंगे मक्का में, जिया मेज में, वहां आपको सबसे बड़ी स्टाइल दिखाई पड़ेगी। और मक्का की जो फैमिली होती है वो ग्रेमिनी है, जिसे हम पोएसी के नाम से भी जानते हैं, और उसी फैमिली में लोडिक्यूल की मैंने चर्चा किया था आपसे। तो style is elongated tube which connect, which connect, ये आपस में जोड़ रहा है, कनेक्ट स्टिग्मा विथ ओवरी। आप यहां दो चीज कर सकते हैं कि स्टाइल जो होता है एक इलांगेटेड ट्यूब है जो कनेक्ट कर रहा है स्टिग्मा को ओवरी से। अगर आप इस पॉइंट को देखें तो इस स्टिग्मा को इस ओवरी से किसने कनेक्ट करके रखा है? इस मिडिल पार्ट ने, और इस मिडिल पार्ट का हम क्या नाम देते हैं? स्टाइल। तो मीन्स यहां पे हुआ कि style is the elongated tube, ये लंबा होता है, और connect with stigma and style, ये स्टिग्मा को इस ओवरी के साथ, स्टिग्मा को ओवरी के साथ क्या कर रहा है? कनेक्ट करने का काम कर रहा है। सबसे बड़ी स्टाइल मैंने आपको बताया मक्का में, आप इसे नोट कर सकते हैं। मोस्ट इलांगेटेड स्टाइल किस में है? वो मक्का में है, ग्रेमिनी फैमिली से वो बिलोंग कर रहा है। यहाँ पे दूसरा पॉइंट है जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि stigma usually at the tip of style, stigma, stigma is usually at the tip of, at the tip of style. यहां से तो कोई क्वेश्चन नहीं मिला हमें, ये तो सही बात है कि स्टिग्मा के टिप पर क्या पाया जा रहा है? स्टाइल। ये एक सामान्य कंडीशन है कि स्टिग्मा के टिप पर, स्टाइल के टिप पर स्टिग्मा पाया जा रहा है। तो stigma is usually at the tip of style, तो स्टाइल के टिप पर पाया जा रहा है स्टिग्मा। यहां जो सबसे मेन क्वेश्चन है कि ये जो स्टाइल है ये receptive surface for pollen grain, receptive surface for pollen grain, तो ये एक क्वेश्चन आप अंडरलाइन करिएगा।
ये एक क्वेश्चन आपको मिला पॉलन ग्रेन। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इस कार्पेल में, अभी आगे चल के हम आपको पॉलिनेशन एक हेडिंग पढ़ाएंगे, उसके इंपॉर्टेंस को बताएंगे, उसके टाइप को बताएंगे, उसमें ऑटोगैमी, जीनोगैमी, इसकी चर्चा हम करेंगे। बट उसके पहले एक शब्द यहाँ आ ही गया, पॉलन ग्रेन। ये जो पॉलन ग्रेन है आप इसे माइक्रोस्पोर के नाम से भी जान सकते हैं। तो माइक्रोस्पोर के नाम से भी फिलहाल अभी आप इसे जानते रहिए, आगे हम डिस्कस करेंगे। तो ये पॉलन ग्रेन को रिसीव करने वाला जो सरफेस है, जब मेल फ्लावर से पॉलन ग्रेन रिलीज होगा तो वह पॉलिनेशन नामक एक प्रोसेस को फॉलो करेगा। पॉलिनेशन के बाद उसे आना है इस कार्पेल के पास। तो कार्पेल का एक ऐसा पार्ट होना चाहिए जो उस पॉलन ग्रेन को रिसीव कर सके। क्योंकि ये स्टिग-, स्टिग्मा जो होता है, स्टिग्मा का ये जो सरफेस आप देख रहे हैं, मैच्योरिटी के टाइम पे ये काफी म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस का इस पे सिक्रीशन होता है। तो at the time of maturity जब ये कार्पेल मैच्योर हो जाएगा तो इस स्टिग्मा पर म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस के सिक्रीट होने के कारण ये स्टिग्मा काफी ज्यादा चिपचिपा होता है, म्यूसिलेजिनस होता है। अब ये चूंकि म्यूसिलेजिनस है, इस वजह से ये पॉलन ग्रेन को रिसीव करेगा। अगर मान लीजिए कि ये पॉलन ग्रेन इधर से एयर में उड़ते हुए ये जा रहा है, सपोज that ये जिस प्लांट की मैं चर्चा कर रहा हूं वह एयर पॉलिनेटेड प्लांट है, मींस उसमें जो पॉलिनेशन होगा वह एयर के द्वारा होगा। तो ये पॉलन ग्रेन हवा में उड़ते हुए इस साइड से ये गुजर रहा था। चूंकि स्टिग्मा का ये आउटर सरफेस काफी ज्यादा म्यूसिलेजिनस है, तो म्यूसिलेजिनस होने की वजह से ये पॉलन ग्रेन इसके सरफेस पे क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा। और चिपकने की वजह से ये जो पॉलन ग्रेन अभी जा रहा था यहां से, ये इसके सरफेस पे आ जाएगा और ये पॉलन ग्रेन पहुंच गया। तो इसका मतलब पॉलन ग्रेन अगर एयर में से जा रहा है उड़ते हुए, तो इसका लैंडिंग कहां हो रहा है, इसका लैंडिंग हो रहा है स्टिग्मा पे। नॉर्मली अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि पॉलन ग्रेन का लैंडिंग कहां पे हो रहा है फीमेल फ्लावर में, तो ये इसका लैंडिंग कहां हो रहा है, स्टिग्मा पे हो रहा है। तो मींस ये रिसेप्टिव सरफेस है और ये किसको रिसीव कर रहा है, ये रिसीव कर रहा है पॉलन ग्रेन को। तो ये किसके लिए रिसेप्टिव सरफेस हुआ, पॉलन ग्रेन के लिए। तो मींस आप ऐसे भी स्टिग्मा को डिफाइन कर सकते हैं कि it is the receptive surface for pollen grain and part of carpel. तो मतलब हम ये इसको इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि स्टिग्मा कार्पेल का एक पार्ट है अपर मोस्ट पार्ट है, टिप्पा है, और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है और ये पॉलन ग्रेन या माइक्रोस्पोर को क्या कर रहा है, रिसीव कर रहा है। और ये रिसीव कैसे करेगा? क्योंकि इसके सरफेस पर काफी ज्यादा म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस है। अब अगर कोई मान लीजिए इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर है और उसमें पॉलिनेशन की प्रोसेस जो है वो इंसेक्ट के द्वारा कंप्लीट हो रहा है, चूंकि ये म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस को अपने सरफेस पे सिक्रीट किया है, उस म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस में शुगर भी हो सकता है। शुगर की वजह से उसका एक स्मेल होगा, उस स्मेल की वजह से इंसेक्ट आके यहां बैठेगा उस म्यूसिलेज को सक करने के लिए। अब अगर कोई इंसेक्ट आके इस म्यूसिल स्टिग्मा के चिपचिपे सरफेस पे वो बैठता है तो उस इंसेक्ट के पास उसके लेग में अगर किसी प्रकार का कोई पॉलन ग्रेन अटैच होगा तो स्टिग्मा पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये पॉलिनेशन में हेल्प करता है, पॉलिनेशन में आने वाले पॉलन ग्रेन को ये रिसीव करता है। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये एक प्रकार का रिसेप्टिव सरफेस है, किसके लिए? पॉलन ग्रेन के लिए। एक चीज और आप जानते रहिए, अगर कोई कार्पेल मैच्योर हो चुका है और आपने उसके स्टिग्मा को, जो वहां पे एक एडहेसिव सरफेस बना हुआ था, चिपचिपा सरफेस बना हुआ था, उससे आपने ड्राई कर दिया, किसी मेथड से आपने उसे ड्राई कर दिया, अगर आप उसे ड्राई कर देंगे तो ये पॉलन ग्रेन का लैंडिंग यहां नहीं होगा। अगर ये लैंड कर भी जाता है तो हवा चलेगा तो ये वहां से हट जाएगा। बाई चांस हवा नहीं भी चले, ये वहां पड़ा भी रहे, तो इस पॉलन ग्रेन का ये जो आउटर सरफेस आप देख रहे हैं एक्साइन नाम का, ये एक्साइन रप्चर नहीं होने वाला है, क्योंकि जब पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे लैंड करता है तो उस पॉलन ग्रेन यहां जो म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस होता है उसको एब्जॉर्ब करता है। पॉलन ग्रेन एब्जॉर्ब करने के बाद ये एक्साइन स्वेल करेगा, पूरा पॉलन ग्रेन स्वेल करेगा, एक्साइन पे प्रेशर लगेगा और उस प्रेशर से एक्साइन फट जाता है। एक्साइन के फटने से ये इंटाइन एक ट्यूब के रूप में बाहर आती है, जिसे हम पॉलन ट्यूब के नाम से जानते हैं। बाई चांस स्टिग्मा अगर ड्राई है तो सबसे फर्स्ट पॉइंट कि पॉलन ग्रेन का यहां लैंडिंग नहीं होगा। सेकेंड पॉइंट, अगर लैंडिंग हो भी गया तो इसको यहां म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस नहीं मिल रहा है, क्योंकि स्टिग्मा क्या हो चुका है, ड्राई। और जब यहां म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस इसे नहीं मिलेगा तो इसका जर्मिनेशन पॉसिबल नहीं है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि ड्राई स्टिग्मा कभी भी पॉलिनेशन को सपोर्ट नहीं करेगा। इस तरह से आप जानते रहिएगा, ये स्टिग्मा इसका रिसेप्टिव सरफेस है, किसके लिए? पॉलन ग्रेन के लिए।
दूसरा यहां पे आपको जानना है कि ये जो ओवरी है, इस ओवरी के सतह पे यहां आपको दिखाई पड़ेगा एक स्ट्रक्चर जिसे हम प्लेसेंटा के नाम से जानते हैं। आगे एक हेडिंग आपको पढ़ाना है प्लेसेंटेशन, उस हेडिंग में प्लेसेंटा का रोल है, हम उसके बारे में वहां डिस्कस करने वाले हैं। तो फिलहाल प्लेसेंटा को आप डिफाइन करते चलिए। तो आप कह सकते हैं कि ईच ओवरी, ईच ओवरी, प्रत्येक ओवरी बियर्स, यहां भी कंडीशन लगेगा वन आर मोर, एक भी ओव्यूल हो सकता है, एक से अधिक, वन आर मोर ओव्यूल। आपको अभी भी मैंने बताया कि जो मेगा स्पोरोफिल होता है इसकी सरफेस पे क्या लगता है, मेगा स्पोरेंजिया। क्या लगता है, मेगा स्पोरेंजिया। और ये जो मेगा स्पोरेंजिया शब्द है इसे हम कहाँ यूज करते हैं, इसे हम यूज करते हैं टेरिडोफाइटा में। कौन सा, होमो नहीं, हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइटा। और कहाँ यूज करते हैं, जिम्नोस्पर्म में। यही जो मेगा स्पोरेंजिया है, इस मेगा स्पोरेंजिया के बाहर इंटीगुमेंट नामक स्टेराइल जैकेट नहीं है। अगर मेगा स्पोरेंजिया इंटेगुमेंट नामक कवर से ढक जाएगा तो ऐसे मेगा स्पोरेंजिया को ओव्यूल के नाम से जानते हैं। ये इंटेगुमेंट क्या है, ये सीड कोट फ्यूचर में बनाता है, टेस्टा बनाता है, टेगमिन बनाता है। हम इसके बारे में प्लांट एम्ब्रियोलॉजी के अंतर्गत इसका डिस्कस करेंगे, अभी नहीं। अभी आप बस इतना जानिए कि इसी मेगा स्पोरेंजिया को एनजीओ के केस में हम ओव्यूल के नाम से जान रहे हैं। खैर इसमें दोनों में डिफरेंस है, यहां इंटेगमेंट नहीं है, यहां इंटेगमेंट है, लेकिन हम इसकी चर्चा प्लांट एम्ब्रियोलॉजी के अंतर्गत करेंगे, आज नहीं करेंगे। आज बस आप इतना जानेंगे कि मेगा स्पोरेंजिया ही यहां ओव्यूल के नाम से जाना जा रहा है। तो आप यहां कह सकते हैं कि each ovary bear one or more ovule. Condition है, कोई अगर आपसे पूछ रहा है कि एक कार्पेल में कितने ओवरी हैं, तो एक कार्पेल में तो एक ही ओवरी है। फिर इस ओवरी में कितने ओव्यूल हो सकते हैं, इसके नंबर फिक्स नहीं है। ये नंबर आप देख रहे हैं वन टू मेनी, एक भी हो सकता है, एक से अधिक भी हो सकता है, ये प्लांट के ऊपर डिपेंड करेगा। तो इसमें हो गया ओवरी, ओव्यूल अटैच्ड। अब ये ओव्यूल ओवरी के जिस पॉइंट से अटैच्ड है, अटैच्ड टू ए फ्लैटेंड, चपटा, फ्लैटेंड कसन लाइक, ये प्लेसेंटा का शेप है, कसन लाइक प्लेसेंटा। तो आप यहां प्लेसेंटा का एक तो शेप याद कर लो, कसन लाइक प्लेसेंटा। यहां पे मैंने डिफाइन किया कि इस ओवरी के पास एक फ्लैटेंड माने चपटा स्ट्रक्चर है, इस चपटे स्ट्रक्चर का जो शेप है वह कसन लाइक हो गया, इसका नाम क्या है? प्लेसेंटा है। इस प्लेसेंटा से एक स्ट्रक्चर एराइज होगा और इस स्ट्रक्चर को हम लोग ओव्यूल के नाम से जानेंगे। तो इससे एक स्ट्रक्चर यहाँ एराइज हो गया और इस स्ट्रक्चर को हम किस नाम से जान रहे हैं? ओव्यूल। कितने नंबर हैं इसके? इसके नंबर फिक्स नहीं है। इसके नंबर वन भी हो सकते हैं, वन से अधिक भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, मतलब वन तो होगा ही, वन से ज्यादा हो सकते हैं, दो तीन चार, इस तरह से फिक्स नहीं है। तो आप यहाँ कह सकते हैं कि प्रत्येक ओवरी के पास एक या एक से अधिक ओव्यूल है और ये ओव्यूल एक फ्लैटेंड कसन लाइक स्ट्रक्चर से अटैच्ड है जिसे हम प्लेसेंटा के नाम से जानते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ तीन चीजों का स्टडी कर लिए। एक बार फिर से पूरा आप टॉपिक देखिए। गाइनोसियम जिसे हम पिस्टिल के नाम से जान रहे हैं, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है और ये बना है कार्पेल। एक गाइनोसियम में कितने कार्पेल हो सकते हैं? आप बोलेंगे एक या एक से अधिक। कार्पेल जिसे हम हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म में किस नाम से जान रहे थे? मेगास्पोरोफिल। आज उसी मेगास्पोरोफिल को एनजीओ में किस नाम से जान रहे हैं? कार्पेल के नाम से जान रहे हैं। इस मेगास्पोरोफिल में मेगास्पोरेंजिया होता है। अब यही मेगास्पोरेंजिया जब इंटेगमेंट नामक कवर से घिर जाता है तो उसे ओव्यूल का नाम दे देते हैं और यही ओव्यूल एनजीओ में जाना जाता है और ये मेगास्पोरेंजिया हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट और जिम्नो में इस नाम से हम जानते हैं। जब आप कार्पेल के पास जाएंगे तो आपको इसमें तीन स्ट्रक्चर दिखाई पड़ेगा, एक स्टिग्मा, एक स्टाइल और तीसरा ओवरी। ये ओवरी इसका सबसे ब्रॉड पार्ट है, बेसल पार्ट है। इससे एराइज क्या हो रहा है? स्टाइल एराइज हो रहा है और ये स्टाइल क्या कर रहा है? कनेक्ट कर रहा है स्टिग्मा को ओवरी से। ये स्टिग्मा काफी म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस की वजह से चिपचिपा होता है at the time of maturity और उस म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस की वजह से यहां पॉलन ग्रेन का क्या होगा? लैंडिंग होगा। अगर किसी ने कहा कि हमने स्टिग्मा को ड्राई कर दिया आप at the time of maturity of carpel, तो क्या होगा? पॉलिनेशन डिस्टर्ब होगा, पॉलिनेशन नहीं होगा, पॉलन ग्रेन का यहां लैंडिंग नहीं होगा। अगर लैंडिंग हो भी गया तो ऐसे पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन नहीं होगा। इस चीज को आप जानते रहिए। और ये प्लेसेंटा का शेप पूछा जाए तो कसन लाइक। प्लेसेंटा किसके पास होता है? ओवरी के पास होता है। फ्रूट्स किससे बनेगा? ओवरी से। और ओव्यूल से क्या बनेगा? सीड बनेगा। इसके बाद हम अभी स्टाइल तीन टाइप का होता है, इसके बाद हम स्टाइल के टाइप को डिस्कस करेंगे। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट करेंगे, उसके बाद हम स्टाइल के टाइप के बारे में पढ़ेंगे। तो अब यहाँ पे हम स्टाइल के टाइप पढ़ेंगे। तो अब यहाँ पे हम डिफाइन कर लेते हैं टाइप ऑफ स्टाइल।
टाइप ऑफ स्टाइल, ये वही स्टाइल है जिसने स्टिग्मा को ओवरी से कनेक्ट किया था। तो ये तीन प्रकार का होता है। सबसे पहला स्टाइल है गाइनोबेसिक स्टाइल। कौन सा है? गाइनोबेसिक स्टाइल। तो सबसे पहला स्टाइल है गाइनोबेसिक स्टाइल। ये जो गाइनोबेसिक स्टाइल है बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिला। ये स्टाइल उसी फैमिली में पाया जाता है जिसमें मैंने आपको बताया था कि dichasial cyme change into monochasial cyme. अब आप गेस करके बताइए, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में डाइचेसियल साइम को मोनोचेसियल साइम में चेंज होते हुए किस फैमिली में बताया था। तो गाइनोबेसिक स्टाइल का मतलब क्या होता है, आइए हम यहाँ पे समझते हैं। पहले इसको डिफाइन कर लेते हैं। When style arise from the base of ovary, when style arise from base of ovary. अब यहाँ पे हम डिफाइन इसको कर रहे हैं। ये सपोज that ये ओवरी है, मान लीजिए मैंने इसको कहा कि ये ओवरी है, इस ओवरी का ये अपेक्स है और इस ओवरी का ये बेस है। अब इस बेस से अगर स्टाइल एराइज हो रहा या नीचे की तरफ ही हम इसको कर लें, अगर इस बेसल पार्ट से स्टाइल एराइज हो रहा है तो ऐसे स्टाइल को हम क्या कहेंगे, गाइनोबेसिक स्टाइल के नाम से जानते हैं। सिंपल सा है कि when style arise from base of ovary, अगर ओवरी के बेस से स्टाइल एराइज होगा तो इस प्रकार के स्टाइल को हम क्या कहेंगे, गाइनोबेसिक स्टाइल कहेंगे। ये तो रही डिफिनीशन की बात। अब इसको हम देखेंगे कि ये किसमें पाया जाता है। लैबिएटी, जिसका दूसरा नाम है लैमिएसी, तो ये लैबिएटी या लैमिएसी में पाया जाता है। और ये जो लैबिएटी या लैमिएसी है, इसी में मैंने आपको बताया था कि वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है। तो वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस किसमें पाया जाता है? तो वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस इसी फैमिली में पाया जाता है। ये एक स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है। इसके नेक्स्ट वीडियो में हमारा जो टॉपिक होगा वो वर्टिसिला इन्फ्लोरेसेंस पे ही होने वाला है। वहां आपको वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस आएगा। वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस का ही करेक्टर है कि dichasial cyme change into monochasial cyme. यही ऐसी फैमिली है जहां डाइचेसियल साइम किसमें चेंज होता है, मोनोचेसियल साइम में। ये वर्टिसिलास्टर का ही करेक्टर है। और ये वर्टिसिलास्टर ये स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है, ये नॉर्मल नहीं है, तो ये स्पेशल टाइप का है। तो ये कैसे इन्फ्लोरेसेंस है? तो ये एक स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है।
तीन स्पेशल टाइप के होते हैं इन्फ्लोरेसेंस। अब आप गेस, गेस करिए कौन-कौन सा होता है। मैं फिलहाल तीनों की चर्चा कई बार किया हूं। इसके बाद एक फैमिली और है जिसमें यह पाया जाता है, बोराजिनेसी। तो एक फैमिली और है जिसमें यह पाया जा रहा है, बोराजिनेसी। तो ये दो फैमिली में पाया जा रहा है। इसके बाद हम दूसरे स्टाइल पे चलते हैं। दूसरा जो स्टाइल है वह है लेटरल स्टाइल। लेटरल स्टाइल, यहां ओवरी के लेटरल पोजीशन से स्टाइल निकलेगा। तो यहां पे डेफिनेशन में कुछ खास नहीं है, नाम से स्पष्ट है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही फैमिली था, बोराजिनेसी भी था, ये गाइनोबेसिक। तो यहां आप कह सकते हैं कि style arise from lateral side of ovary, lateral side of ovary. अगर ओवरी के लेटरल साइड से एराइज हो रहा है स्टाइल तो आप इसे क्या कहेंगे, लेटरल स्टाइल कहेंगे। और इस प्रकार की जो स्टाइल है वह पाया जाता है स्ट्रॉबेरी में। किसमें पाया जा रहा है, स्ट्रॉबेरी में। तो स्ट्रॉबेरी में ये पाया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इस, ये तो हो गया स्ट्रॉबेरी में। तीसरा ये तुलसी वाली फैमिली है, याद रखना अगर कोई कंफ्यूजन हो तो तुलसी वाली फैमिली है। तीसरा यहाँ पे है टर्मिनल स्टाइल। टर्मिनल स्टाइल अभी अभी हम लोगों ने जो स्ट्रक्चर बनाया था कार्पेल का, उसमें हमने दिखाया था ये। तो यदि ओवरी के टॉप पोजीशन से स्टाइल एराइज हो, ये ओवरी है, वो ये इसका बेसल पार्ट है, ये इसका टॉप है। अगर इस टॉप पोजीशन से स्टाइल का एराइज होगा तो हम ऐसे स्टाइल को टर्मिनल स्टाइल के नाम से जानते हैं और ये मोस्ट कॉमन टाइप है। तो ये कैसा है, मोस्ट कॉमन। तो ये मोस्ट कॉमन है, सबसे ज़्यादा प्लांट में यही स्टाइल पाई जाती है। तो इस तरह से तीन टाइप की स्टाइल हो गई। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट करिएगा, इसके बाद हम आगे बढ़ रहे हैं। तो आगे हमारा जो टॉपिक है वह है कार्पेल को लेकर। कार, कार्पेल के आधार पे हम यहाँ दो कंडीशन देखेंगे, एक होगा मोनोकार्पेलरी और एक होगा पॉलीकार्पेलरी। तो हमारा अगला टॉपिक है स्टाइल में ये जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट था वह गाइनोबेसिक स्टाइल था। कभी-कभी आपसे पूछता है गाइनोबेसिक स्टाइल, वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस, ये किस फैमिली के इंपॉर्टेंट करेक्टर हैं, तो ये लैबिएटी या लैमिएसी फैमिली के इंपॉर्टेंट करेक्टर है। कभी आपसे क्वेश्चन आता है कि लैबिएसी या लैमिएटी को छोड़कर ये गाइनोबेसिक स्टाइल किस फैमिली में पाया जाता है, तो उसको छोड़ के तो बोराजिनेसी में पाया जाता है। आप उन दोनों की चर्चा करेंगे। यहाँ एक कंडीशन है, मोनोकार्पेलरी। एक कंडीशन यहां है मोनोकार्पेलरी। यहां कार्पेल की संख्या एक होगा और जब एक ही है तो इसे सिंपल कार्पेल के नाम से भी जानते हैं। If only one carpel is present in gynoecium. तो यहां जो गाइनोसियम होगा, ये गाइनोसियम, इस गाइनोसियम में ओनली वन कार्पेल, इस गाइनोसियम में कितने कार्पेल होंगे? ओनली वन कार्पेल। तो ये कंडीशन मोनोकार्पेलरी हो गया। दूसरा यहां पे है पॉलीकार्पेलरी, पॉलीकार्पेलरी। तो दूसरा हो गया पॉलीकार्पेलरी। यहां क्या होगा कि एक गाइनोसियम में मोर देन वन कार्पेल, तो यहां जो एक गाइनोसियम होगा, इस एक गाइनोसियम में कंडीशन लग जाएगा मोर देन वन कार्पेल। यहां कार्पेल के नंबर एक से अधिक होंगे। बात समझ पाए? यहां दो कंडीशन हम लोगों ने देखा, एक मोनोकार्पेलरी और दूसरा पॉलीकार्पेलरी। तो पॉलीकार्पेलरी, मोनोकार्पेलरी, ये दो कंडीशन है। अगर एक गाइनोसियम में एक कार्पेल है तो ये तो हो गया मोनोकार्पेलरी, ये बहुत सिंपल है। एक से अधिक कार्पेल है तो ये पॉलीकार्पेलरी, और ये एक कॉम्प्लेक्स कंडीशन भी है। अब यहां पे हमें यही दूसरा टाइप पढ़ना है। तो ये जो दूसरा टाइप है इसमें भी दो टाइप हो जाएगा। यहीं पे हम कर लेते हैं टू टाइप्स। ये दो टाइप का हो जाएगा। इसमें एक हो जाएगा एपोकार्पस। एपोकार्पस कौन सा कंडीशन है? एपोकार्पस। मान लीजिए एक गाइनोसियम है, उसमें फाइव कार्पेल है, पांचों कार्पेल एक दूसरे से फ्री हैं, कोई आपस में फ्यूजिंग नहीं है, कोई एक दूसरे को टच नहीं कर रहे हैं। तो ये कौन सा कंडीशन है? एपोकार्पस है। ऑल कार्पेल्स आर फ्री। तो यहां इसको डिफाइन करिए तो हो जाएगा are carpels in polycarpellary condition are free. यहां जितने कार्पेल होंगे सब एक दूसरे से क्या होंगे? फ्री होंगे। तो all carpels in polycarpellary condition are free, इसी को हम एपोकार्पस कंडीशन कहते हैं। और ये पाया जाता है लोटस में, नीलम्बो न्यूसीफेरा। ये पाया जाता है रोज में, जिसकी फैमिली है रोजेसी। ये पाया जाता है मिचेलिया में, मिचेलिया जिसकी फैमिली है मैग्नोलिएसी, मैग्नोलिएसी।
तो मिचेलिया जिसकी फैमिली मैग्नोलिएसी, रोज, रोजा इंडिका जिसकी फैमिली रोजेसी, लोटस, तो ये जो लोटस है नीलम्बो न्यूसीफेरा, इसका बोटेनिकल नेम क्या हो जाएगा? नीलम्बो न्यूसीफेरा, नीलम्बो न्यूसीफेरा। और ये फैमिली हो जाएगी नीलम्बोनेसी। तो कौन सी फैमिली हो जाएगी? नीलम्बोनेसी। तो ये कंडीशन हमारा हो गया एपोकार्पस। एपोकार्पस जिसका मैंने मतलब बताया, अगर पॉलीकार्पेलरी कंडीशन में कार्पेल एक से अधिक है, चार है, पांच है, जो भी है, सब एक दूसरे से फ्री हैं, ये फ्री शब्द याद रखना। तो कंडीशन क्या है? एपोकार्पस। और एग्जाम्पल के रूप में आपको लोटस, रोज, मिचेलिया याद रखना है। इसके बाद एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट करेंगे। इसके बाद हम लोग कंडीशन पढ़ेंगे सिनकार्पस। कौन सा कंडीशन? सिनकार्पस। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लग रहा है, क्लास कैसा लग रहा है, हमारे गौरव सर आपको फाइलम स्टार्ट किए, एनिमल फाइलम, तो आप लोग एनिमल फाइलम का भी नोट्स प्रिपेयर करिए। मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया है कि पूरा सिलेबस एक बार मैं बायोलॉजी का पढ़ाऊंगा, पूरा सिलेबस, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये फ्री का ऑफर केवल एक ही बार होने वाला है, इसलिए आप लोग स्टडी कर लेना। तो नीलम्बो न्यूसीफेरा, नीलम्बो न्यूसीफेरा ये जो लोटस का नाम है ये एपोकार्पस में है। रोज, रोजेसी ये भी एपोकार्पस में, मिचेलिया। तो चलिए इसके आगे हम बढ़ते हैं। दूसरा जो कंडीशन यहाँ पॉलीकार्पेलरी कंडीशन में है वह है सिनकार्पस का। कौन सा कंडीशन है? सिनकार्पस। तो इसका जो दूसरा कंडीशन है वह हो गया syncarpous. Syncarpous, syncarpous all carpel are fused. यहां क्या होगा कि ऑल कार्पेल्स आर फ्यूज्ड। यहां एक पॉलीकार्पेलरी कंडीशन में जितने भी कार्पेल होंगे वो सब एक दूसरे से फ्यूज्ड होंगे। इसका एग्जाम्पल, तो ये सबसे पहली चीज तो जानिए कि ये मोस्ट कॉमन टाइप है, ये मोस्ट कॉमन टाइप है, found in maximum, found in maximum family. तो ये ज़्यादातर Plant family में पाया जा रहा है, मैक्सिमम फैमिली में ये पाया जाएगा। इसको याद करने के लिए देखिए सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे ये है कि सिनकार्पस का कंडीशन जो है मोस्ट कॉमन है। तो आप एपोकार्पस में जो लोटस था, रोज था, मिचेलिया था, उसे आप याद रखेंगे। एक नीलम्बोनेसी फैमिली था, एक रोजेसी था, दूसरा मैग्नोलिएसी था। उसको छोड़ के बाकी के जितने फाइलम आपके सामने पड़ेंगे वो आप ये बात को कॉमन रखिएगा कि वो सिनकार्पस ही होगा। आप सिनकार्पस पे ही टिक करेंगे, यही निकलेगा। तो इसका एक ट्रिक भी मैंने बनाया है, सुनो पापा मस्त टोमेटो है, सुनो पापा मस्त टोमेटो है। ये एक मैंने यहां से ट्रिक बनाया है। अब यहां सुनो से हो जाएगा सिनकार्पस, सुनो से क्या हो गया सिनकार्पस, तो ये हो गया एक कंडीशन सिनकार्पस। पापा मतलब हो गया यहाँ पे पैपेवर, पैपेवर, पैपेवर सोमनीफेरम एक प्लांट है जिसकी फैमिली है पापा बिरेसी, जिसमें रेप्लम पाया जाता है, पापा विरेसी। तो इस पे किस, इसकी फैमिली हो गई पापा विरेसी। इसके बाद यहाँ पे मस्त मतलब आप समझ रहे हैं, इसी में ए आर डी जोड़ दो, मस्टर्ड। मस्टर्ड मतलब हो गया क्रूसीफेरी, क्रूसीफेरी मतलब हो गया दूसरा नाम इसका ब्रेसिकेसी, जिसमें पाया जाता है मायरोसिन ग्लैंड। क्या पाया जा रहा है? मायरोसिन ग्लैंड, कई बार चर्चा कर चुके हैं। टोमेटो मतलब हो गया सोलेनेसी, चोखा family, swollen placenta with oblique septa Solanaceae. इसकी जो प्लेसेंटा है ना वो स्वेलन होती है, स्वेलन प्लेसेंटा, और उसमें ऑब्लिक सेप्टा है, विथ ऑब्लिक सेप्टा, याद रखना है। से हिबिस्कस, हिबिस्कस भिंडी वाली, जिसकी फैमिली है मालवेसी, मैलो फैमिली या कॉटन फैमिली भी कहते हैं इसको, कॉटन फैमिली, क्योंकि इसी फैमिली में आपका कॉटन नामक प्लांट रखा गया। तो इस तरह से हमने आज मोनोकार्पेलरी पॉलीकार्पेलरी कंडीशन पढ़ा। आपको वीडियो कैसा लगा एक बार लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। आज की इस वीडियो टॉपिक में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा एक बार लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइए। Thank you so much.